झुंझुनूं जिले के आठ ब्लॉकों में लगातार गिरते जलस्तर के बाद गांव-गांव में यमुना जल समझौते को लागू करवाने की मांग जोर पकड़ने लगी है। यमुना का पानी जिले में लाने की मांग को लेकर विभिन्न संगठनों द्वारा आंदोलन किया जा रहा है। अब ये सभी संगठन उन्नीस सौ चौरानवे में पाँच राज्यों के बीच हुए यमुना जल समझौते को लागू करवाने की मांग को लेकर एक मंच पर आ गए हैं। आज झुंझुनू के शिक्षक भवन में यमुना जल समझौते को लागू करवाने की मांग को लेकर संघर्ष कर रहे विभिन्न संगठनों की संयुक्त बैठक का आयोजन किया गया। संयुक्त बैठक में यमुना जल समझौते को लागू करवाने को लेकर एक संघर्ष समिति का गठन किया गया। यमुना जल संघर्ष समिति संयोजक यशवर्धन सिंह ने बताया कि यमुना जल को जिले तक लाने को लेकर संघर्षरत विभिन्न संगठनों की संयुक्त बैठक हुई। संयुक्त बैठक में यमुना के पानी की टेक्निकल अप्रूवल दिलवाने की मांग को लेकर केंद्र सरकार से मांग की गई है। बीते चार सालों से डीपीआर बनने के बावजूद टेक्निकल अप्रूवल रुकी हुई है। जिले के आठ ब्लॉक डार्क जोन में जा चुके हैं। गिरते जलस्तर को लेकर किसान पलायन करने को मजबूर हैं। संयुक्त संघर्ष समिति अब गांव-गांव जाकर टेक्निकल अप्रूवल को लेकर किसानों और ग्रामीणों में जन जागरूकता अभियान चलाएगी, ताकि केंद्र सरकार टेक्निकल अप्रूवल पूरी करवाते हुए जिले को यमुना का पानी दिलवाने की मांग को पूरा करें और जल संकट से जूझ रहे झुंझुनू जिले के आठ ब्लॉकों को यमुना का पानी मिले।
पूरे जिले के अलग अलग संगठन जो यमुना का पानी जिले तक लाने के लिए संघर्षरत हैं, उन सब की एक संयुक्त मीटिंग हुई है और मैं यमुना जल संघर्ष संयुति का यमुना जल संघर्ष समिति का संयोजक के नाते मैं भी इसमें आज शामिल हुआ हूँ। तो ये जो सामूहिक बैठक है, इसमें यमुना के पानी की टेक्निकल अप्रूवल जो डीपीआर बन चुकी है उसकी इकतीस हज़ार करोड़ की, उसकी टेक्निकल अप्रूवल पिछले चार साल से पेंडिंग है, राजनीतिक या किसी भी कारण से वो रुकी हुई है। तो हम सब लोगों ने आज ये तय किया है कि जिले के गांव-गांव ढाणी ढाणी जाकर इस मुद्दे को जनता को बताएंगे, हर धर्म हर जाति के व्यक्ति को साथ जोड़ेंगे, हर पार्टी के व्यक्ति को साथ जोड़ेंगे और इस मुद्दे को धरातल पर उतारेंगे और यमुना का पानी जिले तक लाने के लिए जो संघर्ष है उसको पूरी तरह ज़मीन पर उतार कर और हम उस टेक्निकल अप्रूवल के लिए माहौल बनाएंगे ताकि केंद्र सरकार उस मांग को पूरा करे। जिले जिले में आठ ब्लॉक है, आठ के आठ ब्लॉक डार्क जोन में है, तो हम गंभीर जल संकट से गुजर रहे हैं। ये मामला जल्द से जल्द सुलझे, इसके लिए आज ये बैठक की।